सो, नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है। तो दोस्तों आज का जो बैकग्राउंड है वो देख के आप सोच रहे होंगे कि भाई साहब ये तो पागल हो गया यार, कोई टेक चैनल पे कोई ब्लॉग शूट थोड़ी करता है। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि जब मैं रूम पे था तो मैं वीडियो शूट नहीं किया एंड अभी मैं फिलहाल जो है खेत पर हूँ, तो सोचा कि चलो खेत पर ही जो है वीडियो शूट कर लेते हैं, थोड़ा अलग टाइप सा जो ब्लॉग वीडियो होता है उसी टाइप का जो है शूट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो ये मेरा खेत है पूरे। और गाइज कैसा होगा अगर हम ब्लर से ब्लर फोटो को जो है अगर फुल एचडी में उसको बनाए विदाउट एनी एडिटिंग, बस आपको एक ही क्लिक करना है, आपको एडिटिंग करने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों अगर मुझे INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किया हो ना तो INSTAGRAM पर फॉलो कर लेना, कोई भी डाउट आता है वहाँ पर मैसेज करना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। एंड अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, कुछ भी करिए मेरे को नहीं पता कि घंटा तो बजना ही चाहिए। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स मैं मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से वो क्लीन दिखता है। ओके सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो एक क्लीन है और एक अनक्लीन है, तो दोनों को जो है मैं कॉलेज बना के रखा हूँ। राइट वाला फोटो देखिए पूरा ब्लर दिख रहा है, यानी कि यहाँ पर चश्मे का जो फ्रेम है वो देखिए ढंग से, यानी कि ब्लैक ब्लैक पूरा दिख ही नहीं रहा है। उसके बाद मेरा कैप देखिए ब्लर दिख रहा है, मेरा बियर्ड देखिए, मेरा लिप्स देखिए पूरा कलर यानी कि पूरा फेड कलर है, पूरा ब्लर कलर है। और लेफ्ट साइड पर देखिए पूरा क्लीन दिख रहा है, मेरा लिप्स का कलर भी जो है थोड़ा डार्क हो चुका है, बियर्ड भी क्लियरली दिख रहा है, देन चश्मे का जो फ्रेम है वो भी पूरा ब्लैक दिख रहा है, कैप का भी कलर डार्क दिख रहा है। तो गाइस आप देख सकते हो यहीं पर जो अंतर है, आपको आपको शायद आ, मतलब अच्छे से नज़र नहीं आ रहा होगा। आप एक काम करिए, अपना जो वीडियो है वो वीडियो का क्वालिटी थोड़ा बढ़ा दीजिए, सेवन ट्वेंटी पी या फिर टेन एटी पी पे कर दीजिए, ताकि आपको जो है डिफरेंस नज़र अच्छे से, ठीक है। अगर आप लो क्वालिटी पे देखोगे तो दोनों भी जो है आपको सेम ही ब्लर दिख, दिखेगा। इसलिए जो है आप पहले अपना वीडियो का क्वालिटी थोड़ा बढ़ा लीजिए, उसके बाद आप इसका जो है अंतर देख सकते हो। तो गाइज जो यहाँ से जो है जो भी यूट्यूबर है वो जो थंबनेल को जो एक्सपोर्ट करता है वो भी फोर के में कर सकता है, एंड जो नॉर्मली अपने फोटो को जो है यानी कि क्वालिटी को बढ़ाना चाहता है, क्लीन करना चाहता है, तो वो भी कर सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो भी यूट्यूबर है उनके लिए जो थंबनेल किस तरह से एक्सपोर्ट करना है, किस तरह से फोर के में बनाना है। देखिए सबसे पहले पिक्सल पर, पिक्सल लैब पर गया मैं, और यहाँ से जो है मैं जो साइज़ होता है यूट्यूब थंबनेल वो चूज़ कर लिया। उसके बाद देखिए दोस्तों मैं डायरेक्टली आपको बता रहा हूँ कि किस तरह से आपको एक्सपोर्ट करना है, यहाँ पर मैं बना के नहीं दिखा रहा। उसके बाद देखिए यहाँ से जब आप सेव एज इमेज करते हो तो यहाँ पर जो विड्थ आता है वो विड्थ आपको क्या करना है 2560 लिख लेना है, और जो हाइट होता है वो 1440 दे देना है, ठीक है। एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर याद नहीं रहता तो। विड्थ पे जो है 2560 एंड हाइट पर जो है 1440। तो यहाँ से आपको क्या करना है, सेव टू गैलरी कर लेना है। यहाँ से सेव टू गैलरी करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए अभी जो मैं तरीका बताने वाला हूँ वो दोनों के लिए, जो भी यूट्यूबर्स है उनके थंबनेल के लिए काम आएगा, एंड जो नॉर्मली अपने फोटो को क्लीन करना चाहते हैं उसके लिए भी ये काम आएगा। तो देखिए ध्यान से देखना, सबसे पहले आप लोग जो है प्ले स्टोर पर जाइए और यहाँ पर आपको सर्च करना है रेमिनी, ठीक है। तो जैसे मैंने रेमिनी सर्च किया, आप यहाँ पर देख सकते हो ए आई फोटो एनहेंसर। अगर आपको दिक्कत आता है प्ले स्टोर से सर्च करने के लिए तो मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया है, वहाँ से डायरेक्टली आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो इस वाले एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। करने के बाद आपको क्या करना है, उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर जो है आपको पर डे 19 फोटो को जो है आप क्लीन कर सकते हो, उससे ज़्यादा आपको मिलता नहीं है। पर डे में आपको फ्री मिलता है। अगर आप उससे ज़्यादा करना चाहते हो फिर यहाँ पर आप जो है आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। ऊपर आप देख सकते हो फ्री 18 है, मैंने इसके पहले एक फ़ोटो को एनहेंस किया है, 19 था पहले, अभी 18 हो चुका है। तो आपको क्या करना है, नीचे देखिए ब्लू कलर में बटन है एनहेंस का, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। करने के बाद जो भी फोटो आप जो है क्लीन करना चाहते हो उस फोटो को आपको सिलेक्ट करना है। ऊपर आप देख सकते हो कैमरा रोल लिखा है, जैसे मैं यहाँ पर करूँगा, इसे क्लिक करूँगा तो वो पूरा फाइल्स ओपन हो जाएगा। जहाँ जहाँ पर मेरा फोटो है वो मैं सबसे पहले यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। तो गाइज ये वाला मेरा फोटो है। सबसे पहले आप लोग जो है इसका क्वालिटी देख लीजिए। गाइज ये कितना ब्लर दिख रहा है, आप यहाँ से सबसे पहले यानी कि नोटिस कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपने वीडियो का क्वालिटी बढ़ा के फिर एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे टिक वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, उसको क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे एक ऐड आएगा, आपको उस ऐड को पूरा देखना है, क्योंकि उस ऐड देखने के बदले में ही जो है आपका फोटो को जो है एनहेंस होगा, वरना नहीं होगा। तो देख सकते हो गाइज यहाँ पर एक ऐड आ चुका है, आपको सबसे पहले पूरा ऐड को देख लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरा ऐड जो है कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आप क्रॉस बटन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो बिफोर आफ्टर, लेफ्ट वाला साइड बिफोर है, राइट वाला साइड आफ्टर है, ऊपर लिखा भी है। तो गाइज यहाँ पर आप अंतर देखिए, सबसे पहले मैं बिफोर में लेके जाता हूँ। तो देखिए ये सबसे पहले था बिफोर, ठीक है, क्वालिटी देखिए पूरा ब्लर दिख रहा है। और जैसे मैं इसको लेफ्ट पर लेके जा रहा हूँ आफ्टर, तो यहाँ पर आप क्वालिटी देख सकते हो। तो गाइज ध्यान से देखिए, अपने वीडियो का क्वालिटी बढ़ाइए, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि आपको तभी जो है डिफरेंस समझ में आएगा, वरना नहीं समझेगा। अगर लो क्वालिटी पे देख रहे हो तो दोनों भी फोटो आफ्टर एंड बिफोर दोनों भी सेम ही दिखेगा, फिर बोलोगे भाई ये तो होता ही नहीं है। तो देखिए आफ्टर पे जैसे लेके गया उसका क्वालिटी देखिए, जैसे देखिए गाइस फिर बिफोर पे लेके गया क्वालिटी पूरा घट गया। जैसे मैं आफ्टर पर लेके गया तो देखिए क्वालिटी पूरा बढ़ गया। उसके बाद क्या करना है आपको, ऊपर लिखा है एनहेंस वन, अगर आप इसको जो है फिर से क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हो तो एनहेंस टू पर क्लिक करना है। करने के बाद देखिए एनहेंस टू पर क्लिक करना है और फिर से राइट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर एक ऐड आएगा। उसके बाद जो है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर एक ही बार एनहेंस कर रहा हूँ, देखिए ये आफ्टर लेके गया तो देखिए पूरा क्वालिटी जो है इसका बढ़ गया। उसके बाद ऊपर देखिए राइट पर डाउनलोड का एक ऑप्शन मिल रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करोगे ये पाँच सेकंड का वीडियो होगा, पाँच सेकंड के वीडियो के बाद जो है अपना फोटो जो है गैलरी में सेव हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए गाइस ये सेव हो चुका है और मैं गया गैलरी पर और यहाँ से मैं आपको दिखा दूँ, देखिए ये पिक्चर रहा। देखिए तो दोस्तों जब भी आप सेव करोगे फोटो तो वो एक फोल्डर बन के जा, बन जाएगा अपने गैलरी में, वो रहेगा पिक्चर के नाम से। तो गाइस यहाँ पर आप क्वालिटी देख सकते हो। मैं इस फोटो को जो है कॉलेज करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। देखिए इस फोटो को मैं आपको सबसे पहले कॉलेज करके दिखाता हूँ ताकि जो है आपको मतलब साथ में रहते हुए अंतर आपको दिख जाए। देखिए मैं इसको जो है Facebook पर फोल्ड, Facebook फोल्डर पर डाल दिया है और देखिए ये दोनों को जो है मैं यहाँ से कॉलेज कर लेता हूँ ताकि आपको अंतर आ जाए। देखिए गाइज यहाँ पर मैंने इसको जो है कॉलेज कर दिया। राइट वाला साइड, राइट जो राइट साइड जो है वो देखिए कितना ब्लर दिख रहा है और लेफ्ट वाला साइड देखिए पूरा क्लीन दिख रहा है, नीट एंड क्लीन, यानी कि क्वालिटी उसका देखिए बढ़ गया है। तो गाइज़ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आए तो लाइक कर देना एंड अगर चैनल पर नए हो और अगर आपको इसी तरीके का अपडेट चाहिए और भी तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ।